नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel Gyan Bharat में। आज हम बात करेंगे मॉडर्न हिस्ट्री के topic advent of European companies. इससे पहले मैं 1857 के रिवोल्ट को डिस्कस कर चुका हूँ। अब आज हम डिस्कस करेंगे advent of European companies. European companies किस क्रम में इंडिया में आई और उनके दौरान क्या-क्या डेवलपमेंट्स हुआ, उसको हम एक-एक करके देखेंगे। लेकिन आज के वीडियोस में हम सिर्फ और सिर्फ पुर्तगाल से रिलेटेड चीज़ें पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं यूरोपियन कंपनीज का इंडिया में आगमन कैसे हुआ। Coming of European companies. Ancient time से ही हमारे इंडिया और यूरोप के बीच में जो ट्रेड था वो कंटिन्यू हो रखा था, पर वो जिन रूट से हो रहा था उन रूट्स में दो रूट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। एक तो पर्शियन गल्फ की यानी फारस की खाड़ी की रूट, और दूसरा रेड सी यानी लाल सागर के थ्रू। दोनों ही रूट से जो ट्रेड होता था वो वेनिस और जिनेवा तक आता था। यानी इसमें, इस रूट में पर्शियन गल्फ में तो इराक, टर्की से होते हुए वेनिस और जिनेवा तक आता था, और इसमें रेड सी वाले में इजिप्ट से होते हुए वेनिस और जिनेवा आता था। कुल मिला के कह सकते हैं कि दोनों रूट्स के तहत जो डोमिनेंस था वो इटली के ट्रेडर्स का था। पर इन दोनों रूट्स में से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट पर्शियन गल्फ वाला रूट था, क्योंकि रेड सी वाले इस रूट में फॉग बहुत रहता था, फॉग यानी कोहरा बहुत रहता था। इस कारण से ये जो साल के बारह महीने हैं उतना अवेलेबल नहीं रह पाता था। अब बात करते हैं कंट्रोल की। तो जो ट्रेड का कंट्रोल था वो पूरे एशिया का जो ट्रेड है वो लगभग अरब ट्रेडर्स के कंट्रोल में था, और जो मेडिटेरियन और यूरोपियन ट्रेड था वो इटली के ट्रेडर्स के कंट्रोल में था। और इटली के ट्रेडर्स ने पुर्तगाल और स्पेन को बहिष्कृत कर दिया था एक तरीके से व्यापार से, कि वो यहाँ से व्यापार नहीं कर सकते। लेकिन गरम मसाला, जैसे हम जानते हैं काली मिर्च यूरोप में बहुत ठंड पड़ती है, तो मीट में काली मिर्च की और भी बहुत स्पाइसेस की ज़रूरत पड़ती है, तो उसके लिए ट्रेड बहुत इंपॉर्टेंट था। और उधर एक और इंसिडेंट हुआ 1453 में, कस्तुनतुनिया को कैप्चर्ड कर लिया तर्क्स ने, तुर्क ने कैप्चर कर लिया। कस्तुनतुनिया को कॉन्स्टेंटिनोपल भी जाना जाता है, जो आज के मॉडर्न टर्की की इस्तानबुल शहर है। इसको कैप्चर करने से वेस्ट का ईस्ट से जो कनेक्शन होता है उस पूरे रूट पर जो है तुर्क्स का कब्जा हो गया। जब उस पूरे रूट पर वेस्ट से ईस्ट को कनेक्ट करने वाले रूट पर तुर्कों का कब्जा हो गया, तो वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ हैं जैसे कि पुर्तगाल और स्पेन, उनको ज़रूरत पड़ी कि try to find new ways, ऐसे नए रास्ते खोजे जाएं जिससे वो ईस्टर्न कंट्रीज़ के साथ व्यापार कर सकें। और ये जो तुर्की का इशू है इसको भी वो अवॉइड करके यानी बच के इससे निकल जाएं। इस पूरे प्रोसेस ने डिस्कवरी ऑफ न्यू रूट्स यानी नए नए रूट्स की खोज को स्टार्ट किया।
अच्छा, वो ऐसा करने में कैपेबल कैसे थी? ये नए रूट्स जो डिस्कवर किए उन्होंने, उसको करने में वो कैपेबल कैसे थी? उसके दो कारण थे। पहला कारण रेनेसेंस, रेनेसेंस यानी पुनर्जागरण जो है यूरोप में स्टार्ट हो चुका था, उसकी वजह से उद्यम की भावना यानी फीलिंग ऑफ ट्रेड, बिजनेस की जो भावना है उनके अंदर उत्पन्न हो चुकी थी, पैदा हो चुकी थी। दूसरा, फिफ्टीन सेंचुरी में शिपिंग इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा डेवलप्ड हो चुकी थी, मतलब उसका जो डेवलपमेंट है वो इस प्रोसेस में आ चुका था कि ट्रेड के लिए ज़्यादा से ज़्यादा शिपिंग इंडस्ट्री डेवलप हो चुकी थी। इस दोनों रीजंस की वजह से पुर्तगाल जो है लीड कर पाया इन डेवलपमेंट्स में। प्रिंस हेनरी जो थे, जिनको नेविगेटर भी कहा जाता था, उन्होंने उनके इस प्रोसेस को, जो नेविगेशन के प्रोसेस को आसान बनाया और एरा ऑफ ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज जो है वो बिगिन हो गई, यानी वो युग जिसमें भौगोलिक खोजें जो हैं स्टार्ट हो गई। इसमें सबसे ज़्यादा रोल पुर्तगाल का और स्पेन का रहा। पुर्तगाल के बार्थो ने उन्नीस सौ सैंतालीस में केप ऑफ गुड होप को खोजा, जिसे उत्तर महाद्वीप, अंतर्द्वीप भी कहते हैं, जिसे उन्होंने तूफानी अंतर महाद्वीप की भी संज्ञा दी थी। और स्पेन ने चौदह सौ चौरानवे में यानी 1494 में स्पेन के कोलंबस ने अमेरिका खोजा। हालांकि वो खोजना इंडिया चाह रहे थे, लेकिन इंडिया खोजते खोजते उन्होंने अमेरिका खोज लिया। हालांकि ये भी एक बहुत बड़ी ज्योग्राफिकल डिस्कवरी थी। उसके बाद पुर्तगाल के वास्को दा गामा 1498 में इंडिया में आए। इंडिया में उस समय, अगर इंडिया की बात कर लेते हैं थोड़ी सी, इंडिया में उस समय मालाबार कोस्ट पर कालीकट और कोचिन दो इम्पॉर्टेंट ट्रेड के पोर्ट्स थे, और गुजरात में सूरत, भरूच और कैम्बे ये कुछ ट्रेड के वो बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट्स थे, जहाँ से spices, silk, sugar, china clay, lac, लाख जिसे कहते हैं, नील, इन सब का ट्रेड होता था। और पूरा जो ट्रेड कंट्रोल है वो दो कम्युनिटी के द्वारा होता था, एक तो कोरोमंडल चेट्टियार कम्युनिटी और एक चूलिया मुस्लिम कम्युनिटी। इस प्रकार से हम ये समझ पाए कि किन किन एरियाज में उस समय इंडिया में जो ट्रेड जो है पोर्ट्स में प्रेवलेंट था वेस्टर्न कोस्ट पे। जो कंपनीज के आने का क्रम है, जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ, P D E D F, यानी पुर्तगाल पहले आए, फिर डच आए, फिर इंग्लिश आए, फिर डेनिश आए और फिर फ्रांसीसी आए। अब बात करते हैं हम पुर्तगाल की।
पुर्तगाली पहले यूरोपियंस थे जो इंडिया में आए through route of Cape of Good Hope, जो इससे मैं बता चुका हूँ। क्योंकि आपको मैं बता चुका हूँ कि कस्तुनतुनिया पे कब्जा कर लिया था तुर्कों ने, तो उनको नए रास्ता खोजना था, तो उन्होंने केप ऑफ गुड होप को खोजा जिसके रास्ते वो इंडिया में आए और इसमें मदद करी उनकी एक गुजराती पथ प्रदर्शक जो रास्ता बताता है, उसका नाम था अब्दुल मनीद ने। सेवनटीन्थ मई 1498 को कलिकट पोर्ट पे वास्को डगामा आया और उस समय उसका वहाँ पर स्वागत किया एक हिंदू राजा ने, जिसकी उपाधि थी जमोरिन। जमोरिन नाम नहीं था, लेकिन उस हिंदू राजा को उपाधि दी गई थी जमोरिन की, और उसी ने उसको परमिशन भी दी वास्को डगामा को कि वो अपने साथ जड़ी बूटी और मसाले जो है ले जा सकता है। इससे वास्को डगामा ने 60% जो है प्रॉफिट अर्न किया पुर्तगाल में। धीरे धीरे ये बात वहाँ पे ट्रेड की फैली। फिर 1500 में एक और पेड्रो अल्वरेज कैम्ब्रेल नाम से दूसरा दल आया पुर्तगाल का। पंद्रह पंद्रह सौ दो में दोबारा से वास्को डगामा भारत आए और 1503 में कोचीन में पहली पुर्तगाल फैक्ट्री जो है एस्टेब्लिश हो गई। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम्स में पूछा जाता है कि पहली पुर्तगाल फैक्ट्री कहाँ पर एस्टेब्लिश हुई, तो वो कोचीन होगा आंसर। नेक्स्ट 1505 में कुन्नूर में सेकंड पुर्तगाल फैक्ट्री एस्टेब्लिश हुई और 1505 में ही पुर्तगाली सरकार ने फ्रांसिस्को डी अल्मेडा को पहला पुर्तगाली गवर्नर जो है अपॉइंट किया। इनका ड्यूरेशन 1505 से 1509 तक रहा और इनकी वो एक बहुत फेमस पॉलिसी है जिसे हम जानते हैं ब्लू वाटर पॉलिसी के नाम से। इसे शांत जल की नीति के नाम से भी जाना जाता है। इस पॉलिसी के तहत क्या था? इस पॉलिसी के तहत सरकार ने यह कहा था फ्रांसिस्को डी अल्मेडा से कि उनको पुर्तगीज फोर्ट्स यानी किले तो बनाने हैं, कोठी तो बनानी है, लेकिन उसका कोई एम सुरक्षा का नहीं है, यानी सेफ्टी का कोई एम नहीं है, बस कि उनका सोल एम जो है वो कंट्रोल करना है जो व्यापार है इंडियन ओशन में, ट्रेड इन इंडियन ओशन। 1508 में कंबाइंड मुस्लिम नेवी जो है गुजरात की, इजिप्ट की और तुर्की की, इसने अल्मीडा को हरा दिया 1508 में, जिसमें उनका पुत्र भी मारा गया था अल्मीडा का। लेकिन अल्मीडा ने वापस जाने से पहले 1509 में एस्टेब्लिश कर दिया सुपीरियरिटी यूरोपियन नेवी की, इनको हरा के, इस ट्राई आर्मी को, ये जो कह सकते हैं ट्राई नेवी को हरा के उन्होंने यूरोपियन नेवी की सुपीरियरिटी साबित कर दी। और सिक्सटीन सेंचुरी में इंडियन ओशन एक तरीके से कन्वर्ट हो चुका था पोर्चुगीज ओशन में।
अल्मेडा के बाद जो दूसरे गवर्नर आए उनका नाम था अल्फांसो डी अल्बुर्क, जो 1509 से 1515 तक रहे। 1515 में इनकी मृत्यु हो गई थी। अल्फांसो डी अल्बुर्क को ही real founder of Portuguese power India में कहा जाता है। ये क्वेश्चन कई बार आया है, नोट कर लीजिएगा कि पुर्तगाल के रियल फाउंडर, पावर के रियल फाउंडर इंडिया में किसे माना जाता है, तो वो अल्फांसो डी अल्बुर्क हैं। इन्होंने ही अपना हेडक्वार्टर जो है कोचीन में एस्टेब्लिश किया और 1510 में इन्होंने गोवा को जीत लिया बीजापुर के जो सुल्तान थे आदिल शाही, उनसे। इस गोवा की जीत ने पुर्तगाल की शक्ति यानी पावर को साउथ वेस्ट सी में पूरे में एस्टेब्लिश कर दिया और गोवा में उनका पहला रीजनल पुर्तगाल स्टेट, जिसे कहते हैं क्षेत्रीय राज्य, भी स्थापित हो गया, एस्टेब्लिश हो गया। 1511 में उन्होंने कैप्चर किया Strait of Malacca South East Asia में और 1515 में उन्होंने कैप्चर किया Strait of Hormuz Persian Gulf में। लेकिन उन्होंने बहुत कोशिश करने के बावजूद भी वो गल्फ ऑफ एडन यानी गल्फ ऑफ एडन को वो कब्जा नहीं कर पाए, जो कि बहुत ज़रूरी था रेड सी में ट्रेड करने के लिए। अल्फांसो डी अल्बुर्क की एक इच्छा ये थी कि वो ये चाहते थे कि पुर्तगाल की जो पॉपुलेशन है वो इंडिया में रहे, establish Portuguese population in India. उसके लिए उन्होंने अपने आदमियों से कहा कि वो इंडियन वुमेन से मैरिज करें और यहीं पे बसें। उन्होंने सती प्रथा को भी अपने एरिया में बैन किया, लेकिन उनकी एक बहुत ख़राब आदत ये थी कि वो रिलीजियस बहुत इंटॉलरेंट थे और वो अक्सर मुसलमानों को परेशान करते रहते थे। उसके बाद कई सारे गवर्नर आए, पर जो मेन इंपॉर्टेंट गवर्नर हैं उनका नाम है नूनो डी कानो। इनका ये फ्रेंच, इनका ये पुर्तगाल नेम है, सॉरी, नूनो डा कुन्हा, 1529 से 38 तक। इन्होंने अपना हेडक्वार्टर जो है कोचीन से शिफ्ट करके कहाँ ले गए? गोवा। और वो ऑफिशियल कैपिटल भी बन गई पोर्चुगीज़ की, यानी पुर्तगाल की। इन्होंने सेंथोम और हुगली को भी ईस्ट में कब्जा कर लिया और 1534 में बेसिन और 1535 में इन्होंने दीव को कब्जा किया। धीरे धीरे यानी स्लोली स्लोली जो पुर्तगाल की ने कैप्चर कर लिया बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्लेसेस को और वहाँ पे अपनी सेटलमेंट यानी अपनी कोठियाँ बसाईं। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि डच और इंग्लिश भी इंडियन ओशन में आना स्टार्ट हुए। उनके आने से पुर्तगाल की जो पावर है वो कमज़ोर होना यानी डिक्लाइन होना स्टार्ट हुई धीरे धीरे। 1538 में गल्फ ऑफ ईडन जो है उस पर टर्किश रूल हो गया। डचों ने 1602 में डिफीट किया बेंथम 1641 में उन्होंने मलक्का स्ट्रेट जीत लिया, सोलह में उन्होंने कंप्लीट श्रीलंका जीत लिया और सोलह में बहुत सारे फोर्ट्स मालाबार कोस्ट के निकट उन्होंने जीत लिए। इंग्लिश भी डच से पीछे रहने वाले नहीं थे और उन्होंने 1611 में स्वाली घाटी के युद्ध में, जो सूरत के निकट है, उसमें पुर्तगाल को हरा दिया और मलक्का हरमूज का जो स्ट्रेट है उसे कैप्चर कर लिया। मुगलों के टाइम में जो शाहजहाँ थे उनके कासिम खान ने 1632 में हुगली को कैप्चर कर लिया और मराठाओं ने भी 1739 में सस्ती और बसई को कैप्चर कर लिया। इस प्रकार सिर्फ गोवा, दमन एंड दीव ही पुर्तगाल के पास बचे रहे और बाकी पुर्तगाल के पास की सारी कोठियाँ जो है चली गई थी। अब हम बात करते हैं कि पुर्तगाल का प्रोसेस क्या था जिससे वो ट्रेड को कंट्रोल करते थे। तो उन्होंने अपने ट्रेड को तीन हिस्सों में डिवाइड किया था। पहले हिस्से में उन्होंने अफ्रीकन ओशन कोस्ट पे, यानी अफ्रीकन जो समुद्री तट है उसको जो है मोजाम्बिक गवर्नर के अंडर में रखा था कि उसका ट्रेड ये देखेंगे। जो इंडियन ओशन और पर्शियन गल्फ का जो एरिया था उसके अंदर का ट्रेड गोवा के गवर्नर देखेंगे। और जो साउथ ईस्टर्न एशिया का जो आइलैंड है जहाँ पे उनका कब्जा था उसका जो ट्रेड है वो मलक्का के गवर्नर देखेंगे। इस पूरे इनके समुद्री साम्राज्य को एस्तादो दा इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। अब बात करते हैं इनके ट्रेड सिस्टम की। पुर्तगाल एक फेमस ट्रेड सिस्टम को फॉलो करते थे जिसको ये कहते थे कार्टाज आर्माडा कैफिले सिस्टम। कार्टाज आर्माडा कैफिले सिस्टम। पुर्तगालियों ने पूरी कोशिश करी tries to control trade in Indian Ocean. Indian Ocean के पूरे ट्रेड को उन्होंने कंट्रोल करने की कोशिश करी और उस पर टैक्स लगाने की भी कोशिश करी। अब इस सिस्टम को समझते हैं। इस सिस्टम में कार्टाज का मतलब है परमिट, परमिट यानी permission. Every ship whether Indian और Arab have to take permit from Portuguese, यानी कोई भी जहाज़ हो चाहे वो इंडियन हो या अरब हो उसको पुर्तगाली ऑफिसर से परमिशन लेनी पड़ती थी, उसके बाद ही वो ट्रेड कर सकते थे। और उसमें भी ब्लैक पेपर और गन पाउडर यानी काली मिर्च और गोला बारूद का ट्रेड वो नहीं कर सकते थे। दूसरी बात करते हैं armada. Armada fleet of warships यानी युद्धपोतक जहाज। इसमें पुर्तगाल के ने अपने अधिकारियों को ये पावर दे रखी थी, वो कभी भी किसी भी शिप को चेक कर सकते हैं जब उन्हें ये लगे कि उस पर कोई ऐसा ऑब्जेक्ट है जो बैन है ट्रेड, जिसका ट्रेड पुर्तगाल ने बैन कर रखा है।
फिर काफिला काफिला हिंदी में काफिला कहते हैं कैफिले को और इंग्लिश में उसे कारवान भी कहते हैं। इसमें पुर्तगाली शिप्स जो हैं, ट्रेडर्स के शिप के साथ चलते थे। एक रीज़न तो समुद्री डाकुओं से उनकी रक्षा करना था, प्रोटेक्शन था, जो समुद्री डाकू होते थे, लुटेरे होते थे। दूसरा कि वो ये भी चेक करते थे कि कोई अनऑथराइज्ड पीपल्स जिनसे कि जो ये ट्रेडर्स हैं, ट्रेड्स तो नहीं कर रहे, कोई अनऑथराइज्ड पीपल्स तो नहीं है। अब बात करते हैं पुर्तगाल के डिक्लाइन की कि पुर्तगाल डिक्लाइन क्यों हुआ। इसमें सबसे पहला रीज़न तो उनका रिलीजियस इंटॉलरेंस है। वो इतने ज़्यादा रिलीजियस इंटॉलरेंट थे कि मुस्लिम्स को, जैसे मैंने आपको बताया, अस बहुत परेशान करते ही रहते थे और बहुत सारे इंडिया में उस समय भी मुस्लिम रूलर्स थे ही। ये एक बहुत बड़ा कारण है। ठीक है, उन्होंने क्रिश्चियनिटी के ज़रिए भी लोगों का धर्म परिवर्तन करने की कोशिश करी। हिडन ट्रेड, राजाओं से छुप छुप कर भी वो कई जगह व्यापार करते रहे, जो उनको हानि पहुंचाता था और लोकल जो ट्रेडर्स थे उनको भी नुकसान पहुंचाता था, तो उनके अंदर भी बहुत सारा गुस्सा था। तीसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉज है डिस्कवरी ऑफ ब्राज़ील। यानी ब्राज़ील की जब खोज हो गई थी, डिस्कवरी हो गई थी ब्राज़ील की, तो जो पुर्तगाल की जो एक्टिविटी थी, बिजनेस एक्टिविटी, जो मसाले के लिए वो इंडिया आ रहे थे यानी ईस्टर्न कंट्रीज़ में आ रहे थे, अब उसी के लिए वो वेस्टर्न कंट्रीज़ में यानी वेस्ट की तरफ रुख कर रहे थे। और चौथा इंपॉर्टेंट अदर यूरोपियन पावर्स जैसे कि इंग्लिश और डच के आने से पुर्तगाल की पावर जो है डिक्लाइन हुई, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ। अब लास्ट टॉपिक हम डिस्कस करते हैं कि इम्पैक्ट क्या हुआ पुर्तगाल रूल का, क्या इम्पैक्ट हुआ इंडिया में, ये जो पुर्तगाल की जो कंपनी थी उसका क्या इम्पैक्ट हुआ इंडिया में। तो बहुत सारे इम्पैक्ट्स थे, उसमें सबसे बड़ा इम्पैक्ट तो एक तो रिलीजियस था। उन्होंने पूरी कोशिश करी कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में धर्म परिवर्तन हो जाए, रिलीजियस कन्वर्शन की उन्होंने पूरी कोशिश करी। इसके लिए उन्होंने क्रिश्चियन मिशनरीज भी लेके आए। वो 1542 में सेंट जेवियर भी आए थे इंडिया में पुर्तगाल के गवर्नर मार्टिन के साथ, और साथ अब धर्म परिवर्तन में लोगों को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करने का प्रयास किया और बहुत सारे टेंपल गोवा में, बारडे में, सालसेत में उन्होंने तोड़े। और साथ साथ एक इंस्टीट्यूशन ऑफ इनक्विशन जिसे धर्म न्यायालय का नाम दिया गया, वो 1560 में गोवा में स्थापित किया गया। इसमें जो इनके धर्म को नहीं मानता था या जो इनके धर्म की अवहेलना करता था उसको भी पनिश किया जाता था। इसके साथ साथ कुछ और भी डेवलपमेंट्स हुए पुर्तगाल के इंडिया में आने से, जिसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट है प्रिंटिंग प्रेस भारत में इंट्रोड्यूस की पुर्तगाल ने। क्वेश्चन कई बार आया फ्रेंड्स कि प्रिंटिंग प्रेस भारत में किसने इंट्रोड्यूस की, पुर्तगालियों ने। ट्रेड जापान के साथ इन्होंने ही स्टार्ट किया, जिससे हमें टिन और सिल्वर मिलना स्टार्ट हुआ था। यहाँ पे जापान से मिलता था मतलब टिन और सिल्वर।
सेंट्रल अमेरिका से टोबैको, पोटैटो, मेज़ लेके आए, आलमंड्स, कैश्यू, ऑरेंज, पीनट, इन सबको भी भारत में पुर्तगालियों के द्वारा लाए जाने का बहुत बड़ा श्रेय है। और पुर्तगाल की वजह से जो नेवल ट्रेड है, यानी जो समुद्री व्यापार है, उसमें बहुत बढ़ोतरी हुई। तो दोस्तों, यहाँ पर पुर्तगाल जो है ख़त्म हुआ। उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा और पसंद आएगा। अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ मेरे YouTube channel Gyan Bharat को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।